दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं रीट भर्ती परीक्षा नॉर्म नॉर्मलाइजेशन को लेकर के, यानी कि जो स्केलिंग है, सामान्यीकरण है, उसको लेकर के चर्चा करने वाले हैं। दोस्तों इस बार जो परीक्षा है तेईस और चौबीस जुलाई को, तेईस की पहली पारी में रीट लेवल वन का पेपर हुआ था और बाकी की जो तीन पारियाँ हैं उसमें लेवल टू के जो पेपर हुए थे। तो तीन पारियाँ लेवल टू की और लेवल फर्स्ट की है, जो एक पारी में ये जो एग्ज़ाम है ये यहाँ पर आयोजित करवाए गए। अब दोस्तों एल वन में तो नॉर्मलाइजेशन होगा नहीं, ठीक है, क्योंकि वो एक ही पारी में एग्ज़ाम था, इसलिए लेवल वन जिनका भी है उनको कोई टेंशन नहीं लेनी नॉर्मलाइजेशन वगैरह को लेकर के, ठीक है। ये एक ही पारी में था तो लेवल वन में कोई नॉर्मलाइजेशन नहीं होगा। दूसरी बात यहाँ पर आती है दोस्तों कि जो लेवल टू है उसमें जो तेईस तारीख का जो सेकंड पारी थी, यानी कि लेवल वन की तो टू की तो आप प्रथम पारी समझिए, तो उनमें जो पेपर है उसका लेवल जो है अभ्यर्थियों ने भी काफ़ी कमेंट्स करके बताए हैं, पर्सनली बताए हैं कि वो जो पेपर था तेईस तारीख का वो वाकई में टफ था, ठीक है। इसके अलावा जो बाकी के दो पेपर थे उनके बारे में भी अलग-अलग लोगों की अलग-अलग राय है, जिन्होंने अच्छी तैयारी की होगी या बेहतर तैयारी की है उनके लिए लगा हो कि उनके लिए सरल था, और जिनकी कम तैयारी थी या फिर जिनकी तैयारी थी लेकिन फिर भी पेपर उनकी समझ से बाहर था तो वो उनको भी टफ बता रहे हैं। लेकिन जहाँ तक ओवरऑल बात हम करें तो जो तेईस तारीख का जो पेपर था, तेईस जुलाई का सेकंड पारी वाला, वो यहाँ पर सबसे ज़्यादा कठिन बताया जा रहा है। तो अब सवाल ऑब्वियसली मन में ये आने वाला है कि दोस्तों क्या नॉर्मलाइजेशन होगा क्या नहीं होगा, वही चीज़ पर चर्चा करेंगे। तो दोस्तों आज देखिए एक बार, ये एक खबर है आप लोगों के लिए, पाली भास्कर में ये जानकारी आई है और इसमें देखिए रीट टफ 2021 में 145 अंक वाला 120 से 125 और 132 जिसके अंक थे वो 105 से 110 ला पाएगा। ये यहाँ पर देख सकते हैं पिछले बार की तुलना में 20 अंकों की यहाँ पर जो है गिरावट देखने को मिल रही है। जिनके पिछले बार 145 आ रहे थे वो 120 से 125 के बीच स्टैंड कर रहा है, यानी कि 20-25 नंबरों का अंतर आ रहा है। तो यहाँ पर जिनके पिछले बार 132 थे वो 105 से 110 के बीच, तो ये अंतर दोस्तों 20 से 25 का जो है यही अपने आप में सारी कहानी कहने के लिए काफ़ी है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, देखिए 2021 में जिन्होंने अच्छे नंबर लिया प्राप्त किए थे वो देखिए यहाँ पर, ये सामाजिक की तुलना में 2022 का जो पेपर है बहुत अच्छा था। पिछली बार मेरे 132 अंक थे, इस बार 110 पर पहुंच रही हूँ। ये अनीता सोनी कोई अभ्यर्थी है जिन्होंने पेपर दिया था लेवल टू का एसएसटी से, तो इनका कहना है कि पिछले बार मेरे 132 अंक आ रहे थे और इस बार 110 तक ही पहुंच रहे हैं। ये यहाँ पर दूसरे जो हिमांशु नाम के अभ्यर्थी हैं, इनका कहना है कि ये तो आरएस लेवल का जो पेपर आ रहा था, दोस्तों ऐसा तो नहीं, आरएस लेवल का तो पेपर नहीं था।
यहाँ पर देखिए 2021 में इनको 126 अंक मिल रहे थे और अब मुश्किल से इनके 90 अंक बन रहे हैं। इसी तरीके से तीसरे अभ्यर्थी का कमिटमेंट आप लोग देखिएगा, इनके देखिए पिछली बार की तुलना में पेपर मध्यम स्तर का था, पिछली गणित विज्ञान का पेपर सरल था, मेरे 145 अंक थे और अब 125 ही पहुंच रहा हूं, यानी कि सीधे सीधे 20 अंकों का यहाँ पर जो डिफरेंट है, जो भिन्नता है वो आ रही है। इससे आप लोग समझ सकते हैं कि पेपर का जो लेवल था इस बार वाकई में बहुत हार्ड था। जो तेईस तारीख की तो हम बात करें तो वो तो वाकई में हार्ड था, और बाकी के जो दो, दो पेपर थे वो भी आप लोग ये नहीं कह सकते कि वो हल्के थे, वो भी काफ़ी शानदार पेपर थे। अब पूरी ओवरऑल बात ये यहाँ पर देख सकते हो दोस्तों, स्केलिंग की यहाँ पर मांग की जा रही है। यहाँ पर देखिए कुछ अभ्यर्थी सभी पेपर का एक स्तर मनाते हुए रिजल्ट की मांग यहाँ पे कर रहे हैं। ये दोस्तों यहाँ पर जो एक्सपर्ट्स हैं इनका देख सकते हैं आप लोग। और ये देखिए चंदन दिवाकर कौन है, शिक्षा विज्ञान मनोविज्ञान विशेषज्ञ हैं कि तेरह चौदह सवाल मध्यम व छः सात सवाल कठिन थे। शिक्षा विज्ञान का जो स्तर था काफ़ी अच्छा था। तो यहाँ पर देख सकते हैं ये लेवल वन की यहाँ पर बात कर रहे हैं और तीनों ही शिफ्ट की भी यहाँ पर इन्होंने बताया है कि दस सवाल सरल, तेरह चौदह सवाल मध्यम और छः सात सवाल कठिन थे। तो आप लोग देख सकते हैं कठिन इन सभी विशेषज्ञों ने यहाँ पर बताया है, ठीक है, ये यहाँ पर देख सकते हैं। तो अब दोस्तों देखिए यहाँ पर जो विश्लेषण है वो यहाँ पर आप लोगों के सामने है। तेईस जुलाई लेवल प्रथम का पेपर सरल था, पिछली बार भी इसी स्तर का पेपर था। दूसरी जो पारी का जो पेपर था एक्सपर्ट और अभ्यर्थियों की राय में सबसे कठिन था। इसमें इतिहास के सवाल आरएस लेवल के थे, ये शिक्षा मनोविज्ञान के सवाल भी उच्च स्तरीय थे, विश्व भूगोल के सवाल बहुत ज़्यादा पूछे गए थे पहली जो तेईस तारीख की दूसरी पारी में। चौबीस जुलाई में छः से आठ तक के काफ़ी सवाल थे, काफ़ी कठिन सवाल थे, इतिहास के सवाल भी कठिन थे, ये भाषा सरल थी, व्याकरण के सवाल बहुत अधिक थे। चौबीस तारीख का विश्लेषण यहाँ पर देखिए, एनसीईआरटी पाठ्यक्रम से अधिक सवाल पूछे गए, सिलेबस बड़ा होने के चलते इतिहास के सवाल अभ्यर्थियों को भारी लगे, राजनीति विज्ञान सामान्य स्तर की थी। तो ये यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं, ये जो विश्लेषण है ये अपने आप में काफ़ी है। और इस विश्लेषण के अकॉर्डिंग जो तेईस जुलाई का जो पेपर था दूसरी पारी वाला, वो यहाँ पर सबसे कठिन बताया गया है। इसका मतलब ये है दोस्तों कि नॉर्मलाइजेशन इसमें किया जा सकता है और बोर्ड के अनुसार जो विज्ञप्ति थी उसमें भी बताया गया था कि विभिन्न पारियों में परीक्षा आयोजित कराने को लेकर विभिन्न प्रश्न पत्र यहाँ पर दिए जाएंगे। चार चार सेट यहाँ पे बनाए गए थे प्रत्येक पेपर के। तो आप लोग देख सकते हैं, यानी कि तीन पारियाँ लेवल टू की हुई, तीन पारियों में जो है अलग अलग जो समय पे आयोजित की गई तीन पारियां हो गई। तो इसमें दोस्तों जहां तक ये है 99% यहाँ पर जो है Normalization की मांग यहाँ पर चल पड़ी है। तेईस तारीख के जो अभ्यर्थी थे उन्होंने Normalization की मांग भी उठाई है। और बोर्ड की अगर हम विज्ञप्ति की बात करें दोस्तों, ठीक है, Reet 2022 की अगर बोर्ड विज्ञप्ति की हम बात करें तो उसके अकॉर्डिंग तो ये Normalization होना चाहिए, जैसा कि सीटेट में भी किया गया था। और दोस्तों ये तो सरकार को भी देखना होगा कि जो स्तर कठिन था, सरल था, मध्यम था, कैसा भी था, वो यहाँ पर बोर्ड की जो कमेटी है दोस्तों, आप और हम यहाँ पर ये तय नहीं करने वाले, ये यहाँ पर तय करेगा माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान, उनकी जो कमेटी है विशेषज्ञ कमेटी, वो यहाँ पर तय करेगी कि किस तरीके से Normalization किया जाए, किस तरीके से नहीं किया जाए। तो ओवरऑल बात ये है कि Normalization जो है फ़िलहाल <clears throat> जो स्थिति है और जो जिस तरीके का माहौल है और जिस तरीके के मैं ऑफिशियल नोटिफिकेशन की मैं बात करूं तो Normalization इसमें होना चाहिए और होगा भी, इस तरीके की यहाँ पर उम्मीद है, अनुमान है, ठीक है। क्योंकि अभ्यर्थी जिनका तेईस तारीख को पेपर था वो कम से कम रसातल में पहुँच रहे हैं। रसातल का मतलब ये है कि उनको तिरासी अंक या पचहत्तर अंक जो भी थे, तिरासी अंक, नब्बे अंक या पचहत्तर साठ जो भी थे, जिन जिन कैटेगरियों का जो यहाँ पर दिया गया पचपन, साठ और चालीस, छत्तीस फीसदी, वो अंकों तक भी नहीं पहुँच पा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि दो से ढाई लाख जो कैंडिडेट थे, तीन लाख, वो कैंडिडेट्स तो कम से कम इसमें मारे जाएंगे, क्योंकि उनमें तो बहुत कम स्तर में पास होंगे। चौबीस के भी यहाँ पर पेपर का सरल नहीं थे, वो भी टफ थे, लेकिन सबसे ज़्यादा जो टफ जो पेपर था वो तेईस तारीख का था। इसी वजह से Normalization यहाँ पर बोर्ड द्वारा किया जाना चाहिए। और ऑफिशियल नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग हम बात करें तो यहाँ पर बोर्ड को कोई दिक्कत भी नहीं होगी Normalization में। अब बात आती है कि Normalization पेपर में नंबर कम तो नहीं होंगे, किसी के ज़्यादा आ रहे तो उनको कम तो नहीं कर दिया जाएगा। तो बोर्ड इस तरीके से बैलेंस करने की कोशिश करेगा, क्योंकि ये पात्रता परीक्षा है, ठीक है। तो बोर्ड इस तरीके से बैलेंस करने की कोशिश करेगा ताकि ना तो जिनके ज़्यादा बन रहे थे उनके कम हो, ना ही जिनके बहुत वो थे कि उनको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो जाए वो भी नहीं करेगा। तो पाँच सात दस अंकों तक ये चीज़ें की जा सकती हैं, ठीक है। इससे ज़्यादा भी नहीं होंगे, किसी के एक सौ चालीस आ रहे थे तो उसको माइनस कर दो भाई, एक सौ पाँच ही कर दिया, ऐसा भी नहीं होगा। बोर्ड बैलेंस बनाने की यहाँ पर कोशिश करेगा। और अगर Normalization नहीं किया जाता तो निश्चित तौर पर अभ्यर्थी कोर्ट भी पहुंचेंगे। तो ये भर्ती प्रक्रिया को बचाने के लिए, इस भर्ती को जल्द से जल्द पूरा करवाने के लिए बोर्ड को, सरकार को, सबको ये समझना होगा कि जो Normalization है उसको लेकर के जो मामला है वो नहीं बिगड़ना चाहिए। किसी भी स्तर पर इस Normalization को कोर्ट कचहरी तक पहुंचाने की नौबत ना पड़े, या तो बोर्ड को स्पष्टीकरण पहले ही जारी करना चाहिए, या अभी दोस्तों कुछ दिनों के अंदर जो रिजल्ट आ जाएगा उसमें सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, उससे पहले ही पता चल जाएगा। और यहाँ पर नोटिफिकेशन के अकॉर्डिंग, ऑफिशियल जो नोटिफिकेशन है उसके अकॉर्डिंग Normalization किया जा सकता है। धन्यवाद दोस्तों, फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।